क्या आप लोग जानते हो कि हम किसी नंबर का स्क्वायर रूट या फिर उसका nth root using binary search निकाल सकते हैं? जिन लोगों को तो ये चीज़ पता है, उनको तो पता है, बट पहली बार सुनने में ना ये चीज़ काफ़ी अम्यूजिंग लगती है कि यार BINARY SEARCH जो एक सर्चिंग एल्गोरिदम है उसके यूजिंग हम किसी नंबर का स्क्वायर रूट या फिर nth root कैसे निकाल सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम वही डिस्कस करेंगे एंड इसको हम मीडियम BINARY SEARCH प्रॉब्लम में कंसिडर करते हैं। तो आज की वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे पिछले दो वीडियोस नहीं देखे हैं BINARY SEARCH के, जिनमें मैंने तुम्हें बेसिक BINARY SEARCH एंड उसके जो कॉन्सेप्ट्स हैं अपर बाउंड लोअर बाउंड वाले कॉन्सेप्ट्स वो एक्सप्लेन किए हैं, तो वो वाले जाके देख लो, क्योंकि उनसे तुम्हें एटलीस्ट बेसिक BINARY SEARCH का आइडिया लग जाएगा जो आज की वीडियो में तुम्हें हेल्पफुल लगेगा। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Luv एंड स्वागत है आपका competitiveprogramming course के एपिसोड 42 में। एंड फटाफट शुरू करते हैं हमारे क्वेश्चन से कि हमें करना क्या है, किसी नंबर का स्क्वायर रूट फाइंड करना है। स्क्वायर रूट समझते हैं तुम्हें nth root अपने आप समझ आ जाएगा। तो लेट सपोज अगर मेरे को 4 का स्क्वायर रूट फाइंड करना है, ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन है और हमें ये यूजिंग BINARY SEARCH करना है। तो BINARY SEARCH करती क्या है, सबसे पहले एक किसी चीज़ को सर्च करती है, है ना, एंड वो भी मोनोटॉनिक सर्च स्पेस होना चाहिए। जो सर्च स्पेस होना चाहिए, जो हमारे सर्चिंग का रेंज है वो मोनोटॉनिक होना चाहिए, जो फंक्शन है वो मोनोटॉनिक होना चाहिए। ये मैंने लास्ट के वीडियो में एक्सप्लेन किया था तुम लोगों को कि मोनोटॉनिक क्या होता है, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ये सब चीज़ें। तो अब मेरे को 4 का ना स्क्वायर रूट सर्च करना है। अगर BINARY SEARCH के यूजिंग ये प्रॉब्लम को सॉल्व करना है तो मेरे को क्या करना है, 4 का स्क्वायर रूट सर्च करना है। तो अब लेट सपोज मेरे पास एक नंबर n है, ठीक है, अब मेरे को उसका स्क्वायर रूट फाइंड करना है। तो किसी भी नंबर n का स्क्वायर रूट जो है 1 टू n में लाई करेगा। अगर n जो है हम मान रहे हैं कि 1 से बड़ा है, हम 1 से बड़े वाले नंबर्स की बात कर रहे हैं अभी के लिए, ठीक है, तो 1 से n में लाई करेगा किसी भी n का स्क्वायर रूट। तो हमारा सर्च स्पेस क्या हो गया, 1 से लेके n तक के सारे रियल नंबर्स, सारे के सारे रियल नंबर्स। अब रियल नंबर्स जो होते हैं 1 से n में वो तो इनफाइनाइट हो गए ना। तो अभी लेट से मेरे को 4 का स्क्वायर रूट फाइंड करना है तो वो किसमें लाई करेगा, 1 टू 4 में। बट 1 टू 4 में जितने रियल नंबर्स हैं वो तो इनफाइनाइट है, वो तो कितने भी हो सकते हैं ना, वो डिपेंड करता है कि हम कितने डेसिमल प्लेस तक सर्च करेंगे। तो वो जो चीज़ होती है ना कि कितने रियल नंबर्स कंसीडर करते हैं, वो हमारी प्रिसीजन वैल्यू पे डिपेंड करता है। प्रिसीजन वैल्यू को देखते हैं, बट लेट्स से 4 के लिए हमारी जो प्रिसीजन वैल्यू है 0 है, मतलब एक ही डेसिमल प्लेस तक हमें आंसर चाहिए। तो 4 के लिए हमारी सर्च स्पेस क्या हो जाएगी, 1 2 3 4। ये एक मोनोटॉनिक सर्च रेंज है। इसमें मेरे को 4 का स्क्वायर रूट फाइंड करना है, ठीक है, इसमें मेरे को 4 का स्क्वायर रूट फाइंड करना है। तो हम सर्च कर सकते हैं BINARY SEARCH में लगा के सिंपली। BINARY SEARCH में क्या करेंगे, मिडल एलिमेंट पे जाएँगे, देखेंगे वो स्क्वायर रूट ऑफ 4 है या नहीं। कैसे देखेंगे, जैसे मिडल एलिमेंट मान लो 3 आया तो देखेंगे 3 इंटू थ्री फोर के बराबर है कि नहीं। अगर बड़ा आया 3 इंटू थ्री तो 3 से छोटा होगा स्क्वायर रूट जो 4 का है, और अगर 3 इंटू थ्री फोर से छोटा आया तो 3 से बड़ा होगा 4 का स्क्वायर रूट, है ना। इस केस में 3 इंटू थ्री तो बड़ा आएगा 4 से, तो इस केस में छोटा होगा स्क्वायर रूट। तो बेसिकली इस चीज़ में हम BINARY SEARCH लगाएँगे। तो अगर लेट से मेरे को 16 का स्क्वायर रूट फाइंड करना है तो 16 का स्क्वायर रूट कैसे फाइंड होगा, तो हमारे पास 1 2 3 4 5 अप टिल सिक्सटीन नंबर्स होंगे, ये होंगे। तो हमें क्या करना है, मिडल एलिमेंट निकालना है। मिडल एलिमेंट क्या होगा मेरा, one plus sixteen by two, मतलब सेवनटीन बाई टू, है ना, ये होगा मिडल एलिमेंट। तो एट होगा मिडल एलिमेंट, एट पॉइंट फाइव आएगा बट एट ही होगा। तो मैं देखूंगा एट इंटू एट सिक्सटीन से बड़ा है या नहीं। अब एट इंटू एट सिक्सटीन से बड़ा है, है ना, एट इंटू एट सिक्सटीन से बड़ा है, तो मेरा सर्च स्पेस क्या हो जाएगा। अब मेरे को पता है कि एट इंटू एट सिक्सटीन से बड़ा है, तो मेरा स्क्वायर रूट एट से छोटा ही होगा, है ना, एट से बड़ा नहीं हो सकता। तो मेरा सर्च स्पेस क्या हो गया, one two three up till eight, ये मेरा सर्च स्पेस हो गया। अब दोबारा मिडिल एलिमेंट निकालेंगे, eight plus one by two, nine by two, यानी कि फोर। तो फोर इंटू फोर, ये मेरा सिक्सटीन के बराबर हो गया, तो मेरे को सीधा ही स्क्वायर रूट मिल गया। बट अगर नहीं मिलता तो हम सीधा ऐसे सर्च स्पेस को कम करते जाते हैं। तो अगर कोई एलिमेंट इसका मल्टीप्लीकेशन सिक्सटीन से बड़ा आता तो हम बोलते कि उससे पहले एग्जिस्ट कर रहा है स्क्वायर रूट, अगर छोटा आता तो हम बोलते उसके बाद एग्जिस्ट कर रहा है square root. Simple binary search ही हो गई, है ना। तो ये हो गया हमारा स्क्वायर रूट का BINARY SEARCH. बट ये तो मैंने तुम्हें देखा इंटीजर्स के लिए बताया है, बट हम डेसिमल नंबर्स के लिए जैसे टू का स्क्वायर रूट फाइंड करना है मेरे को, तो टू का स्क्वायर रूट कैसे फाइंड करेंगे। अब टू का स्क्वायर रूट क्या होता है, मेरे को थ्री डेसिमल प्लेस तक पता है कि two under square root of two ये होता है one point four one four. But अब जो टू का स्क्वायर रूट है वो एक मतलब ऐसा चलता जाता है, इरेशनल नंबर है, मतलब हमेशा चलता ही जाएगा, कोई ऐसा फिक्स नंबर नहीं है। तो ऐसे केसेस में ना हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि हमें किस डेसिमल प्लेस तक उसकी एक्यूरेसी चाहिए। जो भी हमें स्क्वायर रूट फाइंड करना है, हमें किस डेसिमल प्लेस तक उसकी एक्यूरेसी चाहिए। तो लेट से मैं बोलता हूँ मेरे को दो डेसिमल प्लेसेस तक एक्यूरेसी चाहिए, तो दो डेसिमल प्लेसेस के लिए एक्यूरेसी अगर मेरे को चाहिए तो मेरी सर्च स्पेस क्या हो गई, दो डेसिमल छोड़ो, अभी एक डेसिमल से शुरू करते हैं। अगर एक डेसिमल प्लेस तक मेरी एक्यूरेसी चाहिए मेरे को स्क्वायर रूट ऑफ टू के लिए, तो मेरी सर्च स्पेस क्या हो जाएगी, वन से लेके one point one, one point two, one point three, है ना, and so on, one point nine, and फिर एंड में टू आ गया। तो ये मेरी सर्च स्पेस हो गई, क्योंकि एक डेसिमल प्लेस तक एक्यूरेसी चाहिए मेरे को, तो इन्हीं ट्वेल्व नंबर्स में से मेरा square root of two exist करेगा, है ना। तो ये मेरे ट्वेल्व सर्च स्पेस का साइज हो गया। बट अगर अब मैं बोलता हूँ मेरे को टू डेसिमल प्लेसेस तक मेरी एक्यूरेसी चाहिए स्क्वायर रूट ऑफ टू के लिए, तो मेरा सर्च स्पेस क्या हो जाएगा, मैं एक बढ़ा दूंगा यहाँ पे, तो मैं क्या करूंगा, सर्च स्पेस को कंसिडर करूंगा one point zero one, one point zero two, as so on, one point nine nine तक, एंड उसके बाद टू तक। तो ये मेरा सर्च स्पेस हो गया, ठीक है। तो ये ऐसे सर्च स्पेस बढ़ता जाएगा जितना हम चाहेंगे कि हमारी एक्यूरेसी ज़्यादा हो। जो भी हम स्क्वायर रूट निकाल रहे किसी भी नंबर का, जितना हम चाहेंगे कि मेरा एक्यूरेसी ज़्यादा हो, उतना ही हमारा सर्च स्पेस का साइज भी बढ़ता जाएगा और उतनी ही BINARY SEARCH की कॉम्प्लेक्सिटी भी बढ़ती जाएगी। तो ये हम इसमें अब टू का स्क्वायर रूट फाइंड करना होगा तो मैं क्या करूँगा, two plus one by two निकालूंगा। तो two plus one by two क्या हो गया हमारा, two plus one by two हो गया थ्री बाई टू, यानी कि वन पॉइंट फाइव। तो one point five into one point five check करूंगा, टू से बड़ा है तो मेरा सर्च स्पेस क्या हो जाएगा, वन, वन से लेके वन पॉइंट फाइव तक। फिर one plus one point five by two करूंगा और जो नंबर आएगा उसका चेक करूंगा कि भाई उसका जो मल्टीप्लीकेशन है वो टू से बड़ा है या छोटा है, और उसके हिसाब से दोबारा हाई और लो जो BINARY SEARCH का है वो एडजस्ट कर देंगे हम। तो अब इसको कोड में देखते हैं कि कोड में स्क्वायर रूट कैसे निकलेगा। तो कोड में ना हम यहाँ पे सबसे पहले एक डबल एप्सिलॉन डिफाइन करेंगे। तो एप्सिलॉन हमारा क्या डिनोट कर रहा है ना, बेसिकली हमें एक्यूरेसी कितने डेसिमल प्लेसेस तक चाहिए। तो लेट से अगर मेरे को फाइव डेसिमल प्लेसेस तक एक्यूरेसी चाहिए तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, one e minus six declare कर दूंगा। One e minus six, one e minus six मतलब ten to power minus six. ये मैं बताता हूँ ऐसा क्यों किया, आगे बताता हूँ, ठीक है। अब मेरे को एक जो नंबर चाहिए, लेट से डबल एक्स, एक्स का स्क्वायर रूट फाइंड करना है मेरे को, एक्स का स्क्वायर रूट फाइंड करना है, ठीक है। इसको इनपुट ले लेते हैं सी इन एक्स, है ना। अब BINARY SEARCH लगानी है। BINARY SEARCH के लिए क्या करेंगे, पहले लो डिफाइन करेंगे और हाई डिफाइन करेंगे। तो डबल, इस बार सारे काम डबल में होंगे क्योंकि हमारा जो स्क्वायर रूट है वो एक डबल नंबर हो सकता है ना, तो सारा काम डबल में होगा। डबल लो हाई, लो को कर देंगे वन, हाई को क्या कर देंगे एक्स, है ना। वन से एक्स में लाई करेगा मेरा BINARY SEARCH में जो मेरा वैल्यू है, और ये मिड। अब यहाँ पे क्योंकि हम डबल से डील कर रहे हैं तो वो high minus low greater than one वाली कंडीशन जो मैंने पिछले BINARY SEARCH के वीडियोस में बताई थी वो नहीं लगेगी, क्योंकि डबल में अलग चीज़ है ना, डबल में ग्रेटर देन वन करेंगे तो काफ़ी सारी रेंज हमारी मिस हो जाएगी। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, while high minus low greater than epsilon. अब यहाँ पे देखो ये मतलब क्या हुआ इस चीज़ का, while high minus low greater than epsilon का मतलब क्या है। तो लेट से यहाँ पे ना मेरा ये मेरे को square root of two find करना था टू डेसिमल प्लेसेस तक, तो मेरा square root of two one point four one four होता है। तो समझ लो किसी पॉइंट पे ना मेरे लो की वैल्यू आ गई वन पॉइंट फोर जीरो, ठीक है, और मेरा हाई आ गया वन पॉइंट फोर फोर। अब ये जो दो हाई और लो हैं इसको जब मैं सब्ट्रैक्ट करता हूं तो मेरा आंसर क्या आता है, पॉइंट जीरो फोर, ये आया ना मेरा हाई माइनस लो करने पे। तो इसका मतलब क्या है कि जितने जीरोज होंगे उतने वैल्यूज तक मेरा लो और हाई का वैल्यू सेम होगा, मतलब उतने डेसिमल प्लेसेस तक मेरा लो और हाई का वैल्यू सेम होगा। तो हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए हाई माइनस लो, जितनी भी हमें एक्यूरेसी चाहिए ना उतने जीरोस आने चाहिए। अगर मेरे को चाहिए कि मेरा square root four decimal places तक एक्यूरेट हो, मेरा जो स्क्वायर रूट है फोर डेसिमल प्लेसेस तक एक्यूरेट हो, तो हाई माइनस लो में zero point zero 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 ये चार जीरोस आने चाहिए, है ना। तो इसलिए हम यहाँ पे बोल रहे हैं एप्सिलॉन से बड़ा होना चाहिए। तो अगर एप्सिलॉन से बड़ा है तो यहाँ पे ten mi ten to power minus six epsilon की वैल्यू, तो पांच डेसिमल प्लेसेस तक, क्योंकि ten to power minus six क्या होगा, zero point zero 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 one, मतलब पांच जीरोज होंगे और एक वन होगा आगे, ये ten to power minus six होगा, है ना, ये वन ई माइनस सिक्स है। तो इसमें वन ई माइनस सिक्स में मेरे को फाइव डेसिमल प्लेसेस तक की एक्यूरेसी मिलेगी, है ना, ये वन ई माइनस सिक्स में मेरे को फाइव डेसिमल प्लेसेस तक की मिलेगी ना एक्यूरेसी। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि अगर मेरे को एक्यूरेसी चाहिए एक्स डेसिमल प्लेसेस तक की, तो मेरे को ten to power minus x plus one का एप्सिलॉन रखना पड़ेगा। तो high minus low greater than epsilon क्या कर रहा है, तब तक BINARY SEARCH चलाता जाएगा जब तक हमारे हाई और लो के, मतलब जितना हमें डिजिट्स तक एक्यूरेसी चाहिए उतने डिजिट्स हमारे सेम नहीं हो जाते, है ना। तो ये हम देखते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, मिडल कैलकुलेट कर लेंगे। Middle is equal to High plus low by two. अब हमें क्या चेक करना है, जो मिडल एलिमेंट है वो मेरा जो है square root possible square root से कितना छोटा है या कितना बड़ा है। तो मैं क्या चेक करूंगा, if mid into mid is less than, अगर mid into mid is less than x, है ना, अगर मिड इंटू मिड छोटा है एक्स से तो मेरा स्क्वायर रूट जो होगा मिड से बड़ा होगा। बट अगर मिड इंटू मिड मेरा बड़ा है एक्स से तो जो मेरा एक्चुअल स्क्वायर रूट है छोटा होगा, मतलब है ना उससे छोटा होगा। तो इस केस में जब मिड इंटू मिड मेरा एक्स से छोटा है, उस केस में मेरा मिड से बड़ा होने वाला है, है ना, मिड से बड़ा होने वाला है, तो लो इज इक्वल टू हम कर देंगे मिड, है ना। एल्स के केस में हम कर देंगे high is equal to mid, क्योंकि उस केस में मेरा उससे मिड से छोटा होने वाला है तो हाई को नीचे शिफ्ट कर देंगे, है ना। तो ये हो गया मेरा। और एंड में तुम कुछ भी प्रिंट कर दो, सी आउट लो हाई कुछ भी प्रिंट कर दो, वो तुम्हारी मर्जी है। दोनों ही हमारी चीज़, दोनों लो और हाई की वैल्यू जितने डेसिमल प्लेसेस तक हमें सही चाहिए उतने डेसिमल प्लेसेस तक सही होगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं प्रिंट कर देता हूँ एंडल। तो यहाँ पे लेट से फोर का रन करके देखते हैं, तो तुम देख रहे हो यहाँ पे टू प्रिंट हो गया है, तो टू मेरा फोर का स्क्वायर रूट है। यहाँ पे वन ट्वेंटी वन का करके देखते हैं तो इलेवन आना चाहिए, तो देख रहे हो इलेवन आ गया। कोई और एक बड़ा नंबर ले लेते हैं, लेट से सिक्सटीन हंड्रेड, तो फोर्टी आना चाहिए, तो देख रहे हो फोर्टी आ गया। तो ये बेसिकली हमारा स्क्वायर रूट फाइंड कर रहा है, ठीक है। तो अब ये स्क्वायर रूट तुम देख रहे हो, अब अब लेट से किसी ऐसे नंबर का फाइंड करते हैं जिसका डेसिमल में आएगा, तो टू का फाइंड करते हैं वन पॉइंट फोर वन फोर होता है, तो देख रहे हो one point four one four two one आ गया है। तो यहाँ पे ना मैं तुम्हें हाई भी प्रिंट करके दिखाता हूँ एंड इसको एक्स डेसिमल प्लेसेस तक प्रिंट कर लेते हैं हम। तो यहाँ पे सेट प्रिसीजन का यूज़ कर लेंगे एक्स डेसिमल प्लेसेस तक प्रिंट करने के लिए। तो तुम देख रहे हो यहाँ पे हमारा फाइव डेसिमल प्लेसेस तक हाई और लो की वैल्यू सेम है, क्योंकि हमने यहाँ पे टेन टू पर माइनस सिक्स रखा था। लेट से मैं टेन टू पर माइनस सेवन रखता तो सिक्स डेसिमल प्लेसेस तक हमारा वैल्यू सेम होता। तो हमारा जो एक्यूरेसी है वो सिक्स डेसिमल प्लेसेस तक एक्यूरेट है। यहाँ पे एक और एक्स्ट्रा आ गया है क्योंकि वो डिपेंड करता है, उतना तो होगा ही, है ना, उतना तो होगा ही, सिक्स तक तो होगा ही, उससे ज़्यादा भी हो सकता है। तो हमारा यहाँ एक्यूरेसी पे डिपेंड करता है, ये टेन टू पर माइनस सेवन जो भी चीज़ें हैं ये एक्यूरेट हमें कितना चाहिए वो चीज़ डिपिक्ट करेगा। तो इसको अगर वेरीफाई तुम्हें करना हो तो तुम यहाँ पे ना, मैं तुम्हें वो दिखा देता हूँ कि लेट से हमें, हम इन बिल्ट फंक्शन भी यूज़ कर सकते हैं, पाव फंक्शन जो होता है ना वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे पाव फंक्शन यूज़ करते हैं। तो अभी मेरे को एक्स का स्क्वायर रूट निकालना है तो x by one point zero by two, तो ये ऐसे हम स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं एक्स का। तो ये हम प्रिंट करके देख लेते हैं। तो तुम देख रहे हो पाव फंक्शन से पूरा मैच हो रहा है हमारा वैल्यू, तो हमारा जो वैल्यू है सही आ रहा है। अब किसी नंबर का nth रूट निकालना हो तो क्या करूंगा, nth रूट अगर किसी नंबर का निकालना हो तो क्या करूंगा, बस ये जो कंडीशन है मिड इंटू मिड, इसको क्या कर देंगे एन टाइम्स मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पे स्क्वायर रूट के लिए क्या किया है, टू टाइम्स मल्टीप्लाई किया है, तो मिड इंटू मिड को एन टाइम्स मल्टीप्लाई कर देंगे तो nth रूट आ जाएगा। तो लेट से मैं nth रूट ना यहाँ पे इनपुट में ले लेता हूँ, तो यहाँ पे इनपुट में मैं लेट से स्क्वायर रूट ही ले लेता हूँ अभी के लिए। तो यहाँ पे इन टेन ले लेते हैं। तो यहाँ पे ऊपर एक ना फंक्शन लिख देते हैं जो बेसिकली क्या करेगा, किसी भी नंबर को ना एन टाइम्स मल्टीप्लाई कर देगा।
तो ये हमारा सिंपल सा मल्टीप्लाई फंक्शन हो गया, तो इसको यहाँ पे नीचे यूज़ कर लेंगे हम मिड इंटू मिड की जगह। तो ये बेसिकली मेरा nth root का कोड हो गया, क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लाई क्या कर रहा है, मल्टीप्लाई क्या कर रहा है, मिड को एन टाइम्स मल्टीप्लाई कर रहा है और देख रहा है कि वो एक्स से छोटा है तो लो को आगे शिफ्ट कर रहा है, नहीं तो हाई को पीछे शिफ्ट कर रहा है। तो ये बेसिकली कर रहा है। तो यहाँ पे इसको भी टेस्ट करके देख लेते हैं। तो स्क्वायर रूट तो हमारा सेम ही आना चाहिए, यहाँ पे 1.0 बाई एन कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो हमारा पाव भी आ गया, तो स्क्वायर रूट के लिए दोबारा प्रिंट कर लेते हैं, तो हमारा सेम वैल्यू आ गया। लेट से टू का क्यूब रूट फाइंड करना हो, ठीक है, क्यूब रूट फाइंड करते हैं टू का, तो तुम देख रहे हो सेम वैल्यूज आ रही है यहाँ पे। तो ये जो हमारा पूरा कोड है इसकी टाइम Complexity क्या होगी, तो अभी स्क्वायर रूट के लिए देखते हैं। तो स्क्वायर रूट के लिए ना यहाँ पे इसकी सबसे पहले तो यहाँ पे ये जो हमारा लूप है वाइल लूप, ये लॉग का लूप है, है ना। तो स्क्वायर रूट के लिए अंदर वाले इस फंक्शन की Time Complexity कुछ भी नहीं है, ओ ऑफ वन फंक्शन होगा, यहाँ पे मिड इंटू मिड होगा ना। तो स्क्वायर रूट के लिए log of what, log of what आएगा, लॉग ऑफ क्या आएगा, तो बेसिकली लॉग ऑफ आएगा जितनी हमें प्रिसीजन चाहिए, मतलब सैंपल सर्च स्पेस क्या है, लॉग ऑफ, लॉग के अंदर वही चीज़ आती है ना जो हमारे सर्च स्पेस का साइज है, कि हमारा जो जिसके ऊपर हम BINARY SEARCH लगा रहे हैं उसका सर्च स्पेस का साइज क्या है। तो जैसे जैसे हम प्रिसीजन बढ़ाते जाएंगे, यहाँ पे हमने जैसे देखा भी था यहाँ पे कि जैसे जैसे प्रिसीजन बढ़ाते हैं, तो अगर हमें एक डेसिमल प्लेसेस चाहिए थी तो वन से लेके one point one, one point two से लेके टू तक, तो ट्वेल्व नंबर्स थे। दो डेसिमल प्लेसेस चाहिए थी तो one, one point zero one, one point zero two है ना, तो उतने डेसिमल प्लेसेस, तो उतना हमारा बढ़ता गया। तो दो डेसिमल प्लेसेस के लिए हंड्रेड के अराउंड हमारा सर्च स्पेस हो गया। वन डेसिमल प्लेसेस के लिए हमारा वन टेन के अराउंड, अ, हमारा सर्च स्पेस था। तो जितना भी हमारा सर्च स्पेस है, है ना, तो हमारा सर्च स्पेस क्या होगा, टेन टू द पावर, यहाँ पे टेन टू द पावर कितने डेसिमल प्लेसेस तक एक्यूरेसी चाहिए, डी डेसिमल प्लेसेस तक अगर एक्यूरेसी चाहिए तो ये हमारा हो गया। तो इसको ये हमारी जो है बेसिकली Time Complexity हो जाएगी स्क्वायर रूट के लिए कि कितने डी डेसिमल प्लेसेस तक अगर एक्यूरेसी चाहिए तो log of ten to the power D, तो ये हमारा Time Complexity हो गया। अगर ये मल्टीप्लाई फंक्शन अगर तुम nth root निकालना चाहते हो तो यहाँ पे एन भी आ जाएगा, क्योंकि मल्टीप्लाई फंक्शन क्या है, ओ ऑफ एन फंक्शन है, तो n log of ten to the power D, तो ये भी आ जाएगा। तो ये हमारी बेसिकली Time Complexity हो गई इस चीज़ की।
इस पार्ट में एक छोटी सी मिस्टेक है कि यहाँ पे सिर्फ टेन टू पावर डी नहीं होगा, यहाँ पे एक जो सर्च स्पेस का साइज है वो बड़ा होगा। तो लेट्स से अगर मेरे को डी डेसिमल प्लेसेस तक एक्यूरेसी चाहिए है ना, तो टू से थ्री में ten to power D numbers होंगे, फिर थ्री टू फोर में और ten to power D numbers होंगे, और फिर फोर टू फाइव में एंड सो ऑन करके ten to power D numbers होंगे हर एक एन और एन प्लस वन में। तो टोटल सर्च स्पेस का साइज क्या होगा, n into ten to power D. तो यहाँ पे जो Time Complexity है वो log of n into ten to power D बन जाएगी, एंड जो बाहर एन है वो अलग है, वो है कि nth root फाइंड कर रहे हैं। तो लेट्स अगर हम पी एथ रूट फाइंड कर रहे हैं किसी नंबर एन की, एंड अगर हमें डी डेसिमल प्लेसेस तक एक्यूरेसी चाहिए तो Time Complexity क्या होगी, P into log of n into ten to power D.
तो ये हो गया कि BINARY SEARCH के यूजिंग तुम कैसे nth root फाइंड कर सकते हो किसी नंबर का। एंड ये जो कॉन्सेप्ट है, ऑल्दो इनबिल्ट फंक्शन एग्जिस्ट करता है, एंड ऑल्दो ऐसा तुम्हें क्वेश्चन नहीं आएगा,
बट ये जो कॉन्सेप्ट है ना, ये और जगहों पे ऐसे क्वेश्चन में कभी रैंडमली आ सकता है तो ये कॉन्सेप्ट जानना ज़रूरी है कि कैसे तुम BINARY SEARCH को लेवरेज कर सकते हो तुम ऐसे प्रॉब्लम सॉल्व करने में जो तुमने सोचा भी नहीं होगा कि यार BINARY SEARCH से सॉल्व हो सकते हैं ना। तो अगले वीडियो में ना हम एडवांस प्रॉब्लम देखेंगे BINARY SEARCH का यूजिंग प्रेडिकेट फंक्शन कैसे हम सॉल्व करते हैं BINARY SEARCH के एडवांस प्रॉब्लम्स को। तो वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे हम कि कैसे वो चीज़ें होती हैं। तो I hope तुम्हें ये सारी चीज़ें समझ आ गई हो, और अगर तुम्हें कोई भी डाउट हो तो मुझे नीचे कमेंट करके बता देना, या फिर तुम मुझे Discord में भी टैग करके पूछ ही सकते हो। क्या आप लोग जानते हो <clears throat> एंड उसके कॉन्सेप्ट्स जो अपर लोअर बाउंड के तो उसको हम बोलते हैं तो, और अगर थ्री इंटू थ्री छोटा आया फोर से तो हम क्या करेंगे सिक्सटीन
This is a reminder.
Alexa stop. तो हमें क्या तो हमें क्या करना है कि सिक्सटीन, ये मेरा सिक्सटीन के बराबर हो गया है ना, ये मेरा सिक्सटीन के बराबर हो गया, तो मेरे को सर्च मेरे को है ना, ये मेरे को थ्री डेसिमल प्लेसेस तक पता है ये होता है। बट अब टू का डेसिमल हम तो इन्हीं दस नंबर फिर one point five plus one by two करूंगा है ना, one point five plus one by two करूंगा और उसका फिर सो फिर वन प्लस फिर वन प्लस, तो मेरा square root of two one point four one four होता है। <clears throat> तब तक BINARY SEARCH चलाता जाएगा जब तक हमारे हाई और लो के।